जय हिंद, मैं राजू कुमार और आप देख रहे हैं Technical Giri Baba YouTube channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे हेल्थ आईडी के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के समारोह अवसर पर सभी भारतीयों को हेल्थ आईडी देने का वादा किया था, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन चालू कर दिया गया है। क्या है हेल्थ आईडी, कैसे होगा ऑनलाइन आवेदन, इसी के बारे में मैं आज के वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट अंत तक देखिए और एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और साथ ही वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोगों को ये जानकारी मिल सके। चलिए मैं अपना आज का वीडियो शुरू करता हूँ।
प्रत्येक भारतीय को हेल्थ आईडी दी जाएगी। ये हेल्थ आईडी प्रत्येक भारतीय के स्वास्थ्य खाते की तरह काम करेगी। आपके हर टेस्ट, हर बीमारी, आपको किस डॉक्टर के पास कौन सी दवा ली थी, उनका क्या डायग्नोसिस था, कब दी थी, आपकी रिपोर्ट क्या थी, ये सारी जानकारी इस एक हेल्थ आईडी में आपको समाहित की जाएगी।
हेल्थ आईडी ऑनलाइन करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हेल्थ आईडी क्या है। तो हेल्थ आईडी में जो है सो आपके सारे मेडिकल रिपोर्ट तैयार मिलेंगे। अगर मान लेते हैं कि पहले आप किसी हॉस्पिटल में किसी डॉक्टर के पास जाते थे तो आपको पेपर वर्क करना होता था, लेकिन हेल्थ आईडी बन जाने के बाद जब भी आप किसी डॉक्टर के पास दिखवाएंगे तो उसमें सारे रिकॉर्ड, जैसे कि क्या मेडिसिन, क्या इंजेक्शन लगा, क्या क्या रिपोर्ट, क्या क्या जांच हुआ, कितने पैसे लगे, सारे डिटेल्स आपको इसमें सेव मिलेंगे। आप चाहें तो अपने मोबाइल और लैपटॉप से भी इस डिटेल्स को दो चार साल के बाद भी देख सकते हैं और फिर इसको चाहे तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अब बताता हूं कि ऑनलाइन आवेदन कैसे होगा। दोस्तों, हेल्थ आईडी बनवाने के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होता है। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आना होगा, health I D dot N D H M dot G O V dot in, या हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आनी है और नीचे की तरफ आने के बाद देखिए यहाँ पर create your health ID now पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए अलर्ट मिल रहा है कि आपको currently health ID can be made only in Andaman and Nicobar Island, Chandigarh, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, Lakshadweep, Lakshadweep and Puducherry. अभी फ़िलहाल इन्हीं स्टेट के लिए हेल्थ आईडी जनरेट किया जा रहा है। कुछ ही दिन में भारत के संपूर्ण राज्य के लिए हेल्थ आईडी ऑनलाइन अप्लाई होने लगेगा। तो यहाँ पे मैं आपको डेमो दिखाने के लिए बता देता हूँ कि इतने ही स्टेट में अभी ऑनलाइन आवेदन किया जा रहा है, लेकिन कुछ ही दिन के बाद में सारे राज्य में हेल्थ आईडी बनना चालू हो जाएगा, वो भी ऑनलाइन। तो आपको इसी प्रकार से ऑनलाइन करना होगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से कुछ पेज ओपन हो जाएगा। फिर आपको नीचे की तरफ आनी है और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, जनरेट बाय आधार। यहाँ पे आप आधार कार्ड से भी आप हेल्थ आईडी जनरेट कर सकते हैं, या फिर आपके पास आधार कार्ड नहीं है उस स्थिति में आपको यहाँ पे देखिए I have do not Aadhaar, I do not want to use my Aadhaar for creating health ID. आप बिना आधार कार्ड दिए भी यहाँ से हेल्थ आईडी बनवा सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक here पर कर देना है क्लिक, और यहाँ से जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से फिर आपको नीचे की तरफ आनी है और देखिए यहाँ पे क्रिएट जनरेट बाय मोबाइल, यहाँ पर जो है सो मोबाइल पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सिंपल सा एक मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। जैसा कि मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैं अपना मोबाइल नंबर डाल दिया हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। आप चाहें तो इसको पढ़ करके समझ भी सकते हैं, डिक्लेरेशन है, और यहाँ पे आपको I agree पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको सबमिट कर लेना है। जैसे ही आप इस पर सबमिट करेंगे आपके सामने एक जो भी आप यहाँ पर मोबाइल नंबर डाले हैं उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर लेना है। ओटीपी को फिल करने के बाद जो है सो यहाँ पर आपको फिर सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद इस प्रकार से आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आपको बारीकी से भर लेना है। बहुत ही सिंपल सा फॉर्म है, आप इसको बहुत ही आसानी से भर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नाम डाल देना है, यहाँ पे मिडिल नाम डाल देना है, यहाँ पे लास्ट नाम को डाल देना है। फिर यहाँ से आपको एक हेल्थ आईडी डाल देना है, नंबर जो है सो। फिर यहाँ से पासवर्ड, यहाँ से पासवर्ड को कंफर्म करके यहाँ से डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको भर करके लाइव दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पे फर्स्ट नाम डाल देना है। तो चलिए मैं अपना नाम डाल देता हूँ। फिर यहाँ से आपको मिडिल नाम है तो मिडिल नाम डाल देना है, अन्यथा इसको ऐसे ही छोड़ देना है। फिर यहाँ से आपको लास्ट नाम डाल देना है। फिर लास्ट नाम डालने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ से कोई भी एक हेल्थ आईडी नंबर, जैसा कि आपका जो भी नाम है उसको डाल दें। यहाँ पे जैसा कि कुछ भी डाल सकते हैं, यहाँ से जो है सो एक नंबर भी डाल दें। यहाँ पे कुछ भी अपना नाम डालने के बाद कोई नंबर डाल दें। नंबर डालने के बाद फिर यहाँ से आपको पासवर्ड डाल लेना है। जो भी आप पासवर्ड बनाना चाहते हैं यहाँ से डाल सकते हैं। यहाँ से पासवर्ड को डालने के बाद उस पासवर्ड को आपको याद रखना होता है। पासवर्ड को डालने के बाद यहाँ से डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर ले। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर ले। यहाँ से मंथ को सिलेक्ट कर ले। फिर यहाँ से ईयर्स को जो भी जो भी आपका ईयर्स हो वहाँ से यहाँ से आपको ईयर को सिलेक्ट कर लेना है।
डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि मैं आपको बताया, तो यहाँ पे अभी आपको फ़िलहाल उतना ही स्टेट देखने को मिलेंगे। यहाँ से जो भी स्टेट आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे आपको मान लीजिए कि आप चंडीगढ़ से हैं तो चंडीगढ़ का लिस्ट इसमें नाम में था, तो आपको यहाँ पे चंडीगढ़ को सिलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पर आपको डेमो दिखाने के लिए बता रहा हूँ। यहाँ पे अभी भारत के कुछ ही स्टेट में ये ऑप्शन को चालू किया गया है। कुछ ही दिन के बाद सारे स्टेट में ऑनलाइन प्रक्रिया चालू हो जाएगी, जो सेम प्रक्रिया रहेगी। फिर यहाँ से आपको डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। जेंडर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, सॉरी, यहाँ पे password must content as upper a case, यहाँ पे आपको पासवर्ड बनाने के समय एक बात ध्यान रखना होगा, एक कैपिटल लेटर, एक स्मॉल लेटर, नंबर और एक एक्स्ट्रा कैरेक्टर यानी कि सिंबल को मिला करके आपको आठ अंक का पासवर्ड बनानी होगी। पासवर्ड बनाने के बाद आपको यहाँ से सबमिट कर देना है। फाइनली सबमिट करने के बाद यहाँ से आप चाहे तो उस पासवर्ड को सेव भी कर सकते हैं अपने डिवाइस पर, या फिर यहाँ से आपको कट कर देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरा हेल्थ आईडी बन करके रेडी हो चुका है। यहाँ पर आपको अभी फ़ोटो दिखाई नहीं दे रहे होंगे, तो आपको यहाँ पर फ़ोटो लगाने के लिए सिंपली से आपको यहाँ से आप चाहें तो ऐसे भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर यहाँ से आपको जो है सो एडिट प्रोफाइल नंबर पर आपको क्लिक कर देना है। प्रोफाइल पर क्लिक करके आप यहाँ से सिलेक्ट करके क्लिक टू अपलोड फ़ोटो एक यहाँ से आप अपलोड कर सकते हैं। फ़ोटो अपलोड करने के बाद जो भी आप फ़ोटो यहाँ से अपलोड करने के बाद फिर आपको जो है सो यहाँ पे आप चाहें तो इस हेल्थ आईडी को यहाँ से क्लिक डाउनलोड हेल्थ आईडी पर क्लिक करके यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और आपके डिवाइस में ही डाउनलोड हो जाएगा। फिर आपको यहाँ से प्रिंट करके इस हेल्थ आईडी को निकलवा सकते हैं।